बॉलिवोड के दिगगर जो अभिनेता किंग खान यानि शारुख खान के बेटे आर्यन खान को गिरफतार किया गया है आपको बता दें कि आर्यन से ड्रक्स के मामले में नार्कोटिक्स कंट्रोल यूरो के अधिकारियों ने पूछतास किये और उसके बाद उन्हें गिरफतार से लिया गया है इसी बीच शारुख खान का एक वीडियो वाइरल हुआ है जिसमें वे कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आर्यन बैट बॉई बने अगर वो गोट बॉई बनते दिखाई दिये तो मैं उसे घर से बाहर निकाल दूगा हाला कि ये वीडियो काफे पुराना है सन 1997 में सिमी ग्रेवाल के टॉक शो में शारुख खान पहुँचे थे उनके साथ उनकी पतनी भी मौजू थी और कुछ वक्त पहले ही उनके बेटे आर्यन का जन्म हुआ था उस इंटर्यू के दौरान उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया जो आज सच होता दिखाई दे रहा है और उनके बेटे ने जो किया वो किसी ने सोचा भी नहीं था शारुख वीडियो में कहते नजर आ रहे हैं कि वो आर्यन को कहेंगे कि जब वो 3-4 साल का हो जाएगा अब वो लड़कियों की पीछे ज़ा सकता है ड्रग्स ले सकता है और वो सब कुछ कर सकता है जो मैं नहीं कर पाया आर्यन खान सिल्वर स्क्रीन पर कब कदम रखेंगे इसको लेकर सब के मन में बहुत सवाल थे लेकिन इससे पहले ही आर्यन किसी फिल्म में नज़र आते वे ड्रग्स के मामले में फस गए आर्यन के साथ ही तीन आरोपियों को एक दिन की NCB हिरासत में भेजा गया था NCB ने कोट से दो दिन की यानि 5 अक्टूबर तक आरोपियों को हिरासत में रखने की मांगी थी